जनपद मुजफ्फरनगर के नई मंडी थाना क्षेत्र की एक पीड़ित महिला को नहीं मिल रहा है इंसाफ। पीड़ित महिला का पति बीएसएफ में है कार्यरत। आपको बता दें कि नई मंडी थाना क्षेत्र के तिलक नगर में एक बीएसएफ जवान की पत्नी रहती है। तो वहीं कुछ दबंग लोग आए दिन उसको प्लॉट पर अवैध कब्जा करना चाह रहे हैं, जिसके पीड़िता ने कई बार एसएसपी की को भी प्रार्थना पत्र दिया और डीएम साहब को भी प्रार्थना पत्र दिया, लेकिन अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं की गई है। तो वहीं पीड़ित महिला का कहना है कि उसके पास उस प्लॉट के सभी कागजात भी हैं, मगर फिर भी दबंग उसके प्लॉट पर नजर डाले हुए हैं। तो वहीं पीड़ित महिला का पति बीएसएफ में जवान है और जम्मू कश्मीर बॉर्डर पर तैनात है। पीड़ित महिला का कहना है कि अगर एक फौजी की बीवी को इंसाफ नहीं मिल सकता है तो और किसी को मिलेगा। आपको बताते चलें कि पीड़ित महिला अपने मकान पर अकेली रहती है। मकान की बराबर में ही उसका एक प्लॉट पड़ा हुआ है, जिस पर भू माफियाओं की नजर रहती है और आए दिन उस पर कुछ दबंगों द्वारा आकर दबंगई दिखाते हैं और उसको जान से मारने की धमकी भी देते हैं। तो वहीं उसके प्लॉट पर कब्जा करना चाह रहे हैं। महिला को अपने मकान पर अकेला देख दबंग भूमाफिया कुछ दबंग लोगों को लेकर उसके मकान पर आ गए और उसको जान से मारने की धमकी दे डाली, जिसकी सूचना डायल 112 को दी गई। सूचना पाकर डायल 112 को चौकी इंचार्ज मौके पर पहुंचे और मामला शांत कराया। तो वहीं पीड़ित का कहना है कि इसको इंसाफ चाहिए और उसने दबंगों से अपनी जान का खतरा भी बताया है। अब देखना यह है कि सरहद पर तैनात फौजी की बीवी को किस तरह से इंसाफ मिलेगा।
कोर्ट का आदेश मंगवा दो और काम रुक जाएगा।
ऐसे नहीं होता ना। ऐसा थोड़ी हो जाएगा।
ऐसा ही होता है कहीं चले जाओ आप
हैं?
जब चार महीने तो है जी?
आप कौन हो? आप कौन हो?
भाई का प्लॉट है मेरे।
कौन सा भाई का?
यही वाला फौजी का।
है?
फौजी का प्लॉट है जी बी
जी आपका नाम?
मीनाक्षी।
मीनाक्षी जी क्या मामला है आज?
ये भाई हमारे प्लॉट का मामला है। यहाँ तिलक नगर में हमने प्लॉट लिया था, ठीक है जी। और इस पे कुछ भूमाफिया आते हैं, रोहित शर्मा वगैरह, और ये हैं क्या नाम कोड़े के हैं कुछ लोग, बताते हैं कि ये हमारी ज़मीन है, ठीक है जी। जबकि हमने ये दो तीन बैनामे करा रखे हैं, तीसरा बैनामा हमारा है, दो इससे पहले हो चुके, ठीक है। और ये जो ज़मीन है ये बसापत में आ गई 2003 से, ठीक है जी। अब ये बताते हैं कि ये हमारी ज़मीन है, इनकी ज़मीन कैसे हुई। अब जब बैनामा हमारे पास है, ओरिजिनल कॉपी भी हमारे पास है, सब चीज़ है, खतौनी भी हमारे पास है, और ये विशाल कुमार का जो बताते हैं वो ये वो भी हमारे पास है, ठीक है जी।
और जो मेरे जी, फिर भी ये रोकते हैं आके, ये रोकते हैं आके कि आप इसमें कब माँ बनाओ, मकान ना बनाओ, नहीं ना भरवाओ।
तो कहने की बात आपके पास सब कुछ डॉक्यूमेंट्स है लेकिन फिर भी कब्जा करना चाह रहे हो। तो आज पीआरवी आई थी उन्होंने क्या कहा पुलिस वाले आए थे?
ठीक है जी। पुलिस वाले आए कि जब तक ये विवाद की ज़मीन है भाई, जब तक इस पर विवाद का मसला सोल्व नहीं होता, जब तक आप इस पर काम ना कराओ।
तो क्या पुलिस वालों ने दोनों तरफ के पक्षों के कागज़ देखे हैं?
दोनों तरफ़ के पक्षों के कागज़ नहीं देखे।
आपने दिखाए?
नहीं जी।
अच्छा तो क्या चाहते हो आप?
ठीक है जी। और ये है क्या नाम, जो मेरे हस्बैंड हैं, वे बी एस एफ़ में हैं, बॉर्डर पर ड्यूटी कर रहे हैं हैं, और मैं यहाँ महिला हूँ अकेली, दलित वैसे हैं, और ये आके हमें परेशान करते हैं, धमकी देते हैं हमें, हैं।
ठीक।
रखो अपने एरिया की खबर। Local updates only on Daily Hunt.